नमो नमः मित्राणि, कथम सन्ति सर्वे, अहमस्मि देवाशीषः। तो आज के इस वीडियो में मैं जेएनयू अर्थात जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के एमए संस्कृत एंट्रेंस एग्ज़ाम के सिलेबस के बारे में बताऊंगा। तो देखिए, किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन के लिए जो सिलेबस होता है वो बेहद महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि सिलेबस से हमें पता चलता है कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। तो इसलिए मैं आज आपको जेएनयू के एमए संस्कृत एंट्रेंस एग्ज़ाम के सिलेबस के बारे में विस्तृत रूप से बताऊंगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पाठ्यक्रम परिचय में सबसे पहला जो हमारा पोर्शन है वो है वैदिक साहित्य। वैदिक साहित्य में हमें पढ़ना है वेद का सामान्य परिचय, कालक्रम व प्रमुख भाष्यकार, उसके बाद संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, उसके वेद में पाश्चात्य एवं भारतीय विद्वानों का योगदान एवं अनुवादित ग्रंथ। जो प्रमुख सूक्त लगे हैं वह है अग्नि सूक्त, इंद्र सूक्त, पुरुष सूक्त, हिरण्यगर्भ सूक्त, नासदीय सूक्त, शिव संकल्प सूक्त तथा अथर्ववेद से पृथ्वी सूक्त अर्थात भूमि सूक्त लगा हुआ है। और इन सूक्तों के ऋषि एवं देवताओं का ज्ञान भी होना आवश्यक है। उसके बाद है पंच महायज्ञ दश पूर्णमास युग का सामान्य परिचय। वैसे तो पंच महायज्ञ और दश पूर्णमास यज्ञ से बहुत कम प्रश्न पूछे गए हैं और आप अगर दो तीन सालों का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो आपको क्वेश्चन ना के बराबर मिलेगा। फिर भी आप एक बार सामान्य रूप से या सामान्य परिचय के तौर पर इनका अध्ययन कर सकते हैं। इसके बाद है दस उपनिषद का सामान्य परिचय अर्थात ईशकेन कठ प्रश्न मुंड मांडुक तित्तिरीः एतरेयं च छांदोग्यं बृहदारण्यकं दश। इन दशों उपनिषदों का आपको सामान्य परिचय जानना है तथा ईशोपनिषद, केनोपनिषद, कठोपनिषद आदि की प्रमुख सूक्तियों के बारे में आपको विशेष रूप से अध्ययन करना है। विशेष रूप से ईशोपनिषद के बारे में आपको भलीभांति जानना है क्योंकि वहाँ से प्रश्न बनते हैं। उसके बाद है वेद के अंगों का परिचय अर्थात वेदांगों का सामान्य परिचय। तत्पश्चात वैष्णव, शैव, शाक्त आगम का सामान्य परिचय और वास्तुकला के बारे में जानना है। तो देखिए, लास्ट के इन दोनों विषयों में से प्रश्न बहुत कम बनते हैं, अगर आप चाहें तो इसे छोड़ भी सकते हैं। इसके बाद है दर्शन। तो दर्शन के अंतर्गत हमें सभी दर्शनों के प्रमुख सिद्धांत और तत्संबंधित आचार्यों के बारे में जानना है और इसके पश्चात सभी दर्शनों के अनुसार प्रमाण, पदार्थ तथा तत्वों की संख्याओं के बारे में जानना है। तत्पश्चात प्रमुख ग्रंथ व लेखक एवं सर्वदर्शन संग्रह पुस्तक के बारे में सामान्य जानकारी। इसके पश्चात तर्क संग्रह संपूर्ण पढ़ना है। तर्क संग्रह तो देखिए, अगर आप ड्यू के स्टूडेंट हैं तो आप तर्क संग्रह सिक्स सेमेस्टर या फिफ्थ सेमेस्टर में पढ़े होंगे। इसके बाद है तर्क भाषा का सामान्य परिचय। तो जैसा तर्क संग्रह है लगभग उसी से उसी प्रकार का जो विषय है वो भी तर्क भाषा में है, तो आप वो भी एक बार देख लेंगे। लेकिन अगर आप तर्क संग्रह अच्छे से पढ़े होंगे तो तर्क भाषा आपको उतना कठिन नहीं लगेगा, मतलब एक आसान सा है। उसके बाद है वेदांत सार। वेदांत सार आपको संपूर्ण पढ़ना है। उसके बाद है सांख्य कारिका। सांख्य कारिका भी संपूर्ण है। और इसके पश्चात है अर्थ संग्रह। उसके बाद है योग सूत्र। योग सूत्र के अंतर्गत आपको चित्त भूमिया, ईश्वर का स्वरूप, अष्टांग योग, समाधि और कैवल्य, इनके बारे में जानना है। तो देखिए ये जो दर्शन का पोर्शन है ये JNU M A entrance के दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि बहुत से सवाल दर्शन से पूछे जाते हैं। तो देखिए वैदिक साहित्य की तुलना में दर्शन से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर आप पिछले जो प्रश्न पत्र है उनको अगर आप देखते हैं तो सबसे ज़्यादा जो प्रश्न है दर्शन और व्याकरण से बनता है। तो इसलिए आपकी परीक्षा की दृष्टि से, हाँ, ज़्यादा नंबर लाने की दृष्टि से आपको दर्शन बहुत भली-भांति पढ़ना है और आपको दर्शन को बहुत अच्छे से कवर करना है। इसके बाद है व्याकरण। तो व्याकरण में सबसे पहले आपको संज्ञा पढ़ना है और परिभाषा प्रकरण पढ़ना है सिद्धांत कौमुदी के अनुसार। उसके बाद संधि प्रकरण भी पढ़ना है लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार। उसके पश्चात धातु, लकार और विकार, शबादि, भू और एद धातु विशेष का सामान्य परिचय। तो देखिए भू और एद धातु को आप देख लेना, भू धातु से भी इस बार पूछा गया था और एद धातु से भी पूछा गया था। तो देखिए भू धातु और एद धातु के जो दस लकार है, आप उन सभी दसों लकारों को अच्छे से स्मरण कर लेना, ताकि क्योंकि ये जो है एम ए एंट्रेंस, ये जो है बेसिक बेसिक से प्रश्न पूछते हैं। अगर आपका बेसिक क्लियर होगा तो आपकी जो परीक्षा है वो बहुत अच्छी जाएगी। इसीलिए देखिए भू धातु और एद धातु आपकी सिद्धि नहीं पूछेगा कि भवती कैसे सिद्ध होता है, ठीक है, भवंती कैसे सिद्ध होता है, ये नहीं पूछेगा। आपको पूछेगा कि आ, लोट लकार या लंग लकार मध्यम पुरुष एक वचन का जो रूप है वो क्या है। तो इसीलिए दस लकारों में से कोई सा भी लकार दे देगा। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि जो भू धातु है और एद धातु है, इनका दसों लकारों का जो रूप है आप याद कर लेंगे। उसके बाद है समास, और समास से भी पूछा जाता है स्त्री प्रत्यय। स्त्री प्रत्यय को आप देख लेना, ठीक है, स्त्री प्रत्यय बहुत इंपॉर्टेंट है, हर साल लगभग पूछा जाता है, एक या एक या दो प्रश्न लगभग पूछता ही है। उसके बाद है कृत्य और प्रमुख कृदंत लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार। तत्पश्चात कारक सिद्धांत कौमुदी के अनुसार। उसके बाद वाच्य परिवर्तन, पशपश आहानी का सामान्य परिचय और प्रमुख रचना एवं रचनाकार। ये प्रमुख रचना एवं रचनाकार से प्रश्न पूछते हैं।
और, और आप पशपश आहानिक को छोड़ भी सकते हैं या फिर सामान्य परिचय उसका देख भी सकते हैं। इसके पश्चात है साहित्य। तो साहित्य में हमें पढ़ना है रचना वो रचनाकारों के नाम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रचना वो रचनाकारों के नाम, आप जितने भी साहित्यिक ग्रंथ है, साहित्यिक लक्ष्य लक्षण ग्रंथ है, सभी के आप आचार्य एवं उनके ग्रंथों के बारे में जो नाम है आप बहुत भलीभांति स्मरण कर लेंगे। उसके बाद है रूपक और उपरूपकों का सामान्य अध्ययन, नाट्यवृत्ति का सामान्य परिचय, काव्य के प्रमुख विधाओं का सामान्य परिचय, काव्य प्रकाश, रस सिद्धांत, भट्ट लोल्लट एवं अभिनव गुप्त आदि का मत। उसके बाद है प्रमुख संप्रदाय व उनके प्रवर्तक एवं संबंधी आचार्यों के संबंध में जानकारी। तो जो षड संप्रदाय, षड संप्रदाय जो पाए जाते हैं साहित्य में, उन षड संप्रदाय के आचार्यों और उनके ग्रंथों के बारे में आपको जान लेना है। उसके बाद है साहित्य दर्पण, प्रथम, द्वितीय और तृतीय का रस पर्यंत अच्छे से अध्ययन, शब्द शक्ति, लक्षण आदि के भेद व उदाहरण स्पष्ट रूपेण। इस साहित्य के विषय को पढ़ने के लिए आपको एक मैं पुस्तक रिकमेंड करता हूँ जो कि है साहित्य लोचन। साहित्य लोचन करके एक बुक आती है। अगर आप ड्यू से पढ़े हुए हैं तो आपको इस बुक के बारे में तो आपको ज़रूर पता होगा, लेकिन आप अगर बाहर से भी देख रहे हैं किसी दूसरे यूनिवर्सिटी से तो आपको मैं रिकमेंड करूंगा कि चौखम्बा प्रकाशन से आप कॉल करके साहित्य लोचन नामक की एक पुस्तक आती है
जो कि आप ऑर्डर कर सकते हैं।
इसके बाद साहित्य के अंतर्गत ही है प्रमुख अलंकारों का वर्णन, ठीक है, लक्षण व काव्य गुण, काव्य दोष का सामान्य परिचय। और उसके बाद है प्रमुख छंद। तो देखिए छंद में से भी हर साल एक या दो प्रश्न पूछता ही है। तो अगर आप छंद से संबंधित वीडियो को देखना चाहते हैं तो मैं भी छंद से रिलेटेड वीडियो बना रहा हूँ। अगर आप छंद में रुचि रखते हैं या फिर छंदों को जानना है परीक्षा की दृष्टि से तो मेरे इस छंद से संबंधित प्लेलिस्ट को एक बार जरूर चेकआउट करना। इसके बाद है प्रमुख ग्रंथ। तो प्रमुख ग्रंथ में महाकाव्य में आपको रघुवंश पढ़ना है, किरातार्जुनीयम पढ़ना है, शिशुपाल वधम पढ़ना है, नैषधीय चरितम, कुमार संभवम, अर्थात जो पांचों महाकाव्य है, ठीक है, पांचों महाकाव्य को आपको पढ़ना है अच्छे से। नाटक में अभिज्ञान शाकुंतलम को विशेष रूप से और भास के नाटकों में स्वप्नवास दत्तम को अच्छे से पढ़ना है। तो देखिए अभिज्ञान शाकुंतलम और स्वप्नवास दत्तम से लगभग एक या दो प्रश्न पूछता ही है, तो आपको अच्छे से अभिज्ञान शाकुंतलम और स्वप्नवास दत्तम को, जैसे उनके अंकों का नाम, ठीक है, और पात्रों का नाम आपको अच्छे से याद कर लेना है। इसके बाद है तो देखिए इनके नीचे कहा भी गया है कि इनके नायक, नायिकाओं और विदूषकों का ज्ञान और अन्य प्रमुख नाटकों का परिचय नायक आदि सहित आपको जान लेना है। अन्य में है कादम्बरी, मेघदूत, नीतिशतकम, हितोपदेश और अपने मन से प्रमुख ग्रंथों का परिचय वो सूक्तियाँ। और इसके बाद है संपूर्ण साहित्य में प्राप्त विशेष सूक्तियाँ। तो यहाँ तक था हमारा साहित्य का पोर्शन।
इसके
इसके बाद है संगणकीय भाषा विज्ञान सहित संस्कृत भाषा विज्ञान। इसमें आपको संगणकीय भाषा विज्ञान और उसके अंग, कंप्यूटर के बारे में सामान्य अध्ययन, संस्कृत संग संस्कृत संगणक के लिए उपयोगी संस्कृत भाषा विज्ञान और संगणक भाषा विज्ञान का संबंध और यूनिकोड। तो देखिए कंप्यूटर से संबंधित जो एमए में है, ये एमए एंट्रेंस में है, वो काफ़ी लगभग कि ना के बराबर पूछा जाता है, लेकिन भाषा विज्ञान से एक दो प्रश्न पूछता ही है। जैसे जो वर्ग हो गया, शतम केंटुम वर्ग हो गया, या फिर जो भारोपीय भाषा परिवार है उसमें से भी काफ़ी प्रश्न पूछा जाता है। इसके बाद है भारतीय सामाजिक चिंतन या इंडियन इंटेलेक्चुअल ट्रेडिशन। इसमें क्या क्या पढ़ना है आपको? भारतीय संस्कृति, शिक्षा व्यवस्था, आश्रम व्यवस्था, पुरुषार्थ चतुष्टय, मनुस्मृति का सामान्य अध्ययन, मनुस्मृति में जो टीका प्राप्त होता है, ठीक है, उसको आप एक बार अच्छे से देख लेना। अर्थशास्त्र का विभाजन क्रम, उसमें कितने अधिकरण प्राप्त होते हैं, उसका पुराणों का सामान्य अध्ययन, संख्या नाम और उपपुराण, उसके बाद रामायण का सामान्य अध्ययन, महाभारत का सामान्य अध्ययन। इसके बाद गीता की प्रमुख सूक्तियाँ, ज्ञान अध्याय और कर्म अध्याय को अच्छे से देख लेना है एवं गीता के सभी अध्यायों को एक बार अच्छे से देख लेना है कि कौन से अध्याय का क्या नाम है। इसके बाद मैंने यहाँ पर याज्ञवल्क्य स्मृति को भी जोड़ा है, क्योंकि जो याज्ञवल्क्य स्मृति है वहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है, लगभग हर साल मैंने देखा है। तो आप याज्ञवल्क्य स्मृति को भी एक बार अच्छे से देख लेना, जैसे कि उसमें अध्याय कितने हैं, विभाजन क्या है और उसकी जो टीका है, प्रमुख टीका है, उनके नाम क्या है और उन प्रमुख टीकाकारों के नाम क्या है। इसके बाद है भारतीय यूरोपीय अध्ययन में संस्कृत की भूमिका और स्थान, सामान्य अध्ययन, संस्कृत और इंडिक अध्ययन केंद्र भारत एवं अन्य देशों में। और उसके बाद है खगोल विज्ञान और गणित सामान्य अध्ययन, संस्कृत और आधुनिक भारतीय भाषाएं सामान्य अध्ययन, पर्यावरण के प्रति जागरूकता, विज्ञान और तकनीकी। इनको आप सामान्य से देख सकते हैं क्योंकि इनमें से जो प्रश्न बनते हैं वो ना के बराबर बनते हैं, लेकिन फिर भी पता नहीं कि इस साल पिछले तीन सालों में नहीं दिया गया, मतलब ये तो नहीं कि आगे भी नहीं दिया होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको कहूँगा कि आप इनको एक बार देख लेना क्योंकि इनमें से भी प्रश्न बन सकते हैं।